हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE में। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Pantop DSR capsule के बारे में। जी हाँ, Pantop DSR Capsule बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है, कभी न कभी आपने खाई ज़रूर होगी। क्यों यूज की जाती है, कहाँ यूज की जाती है भैया? खासकर जब आपका सीने में जलन यानी कि हार्ट बर्न हुआ, अपच यानी इंडाइजेशन वाली समस्या हो गई, पेट में अल्सर वाली समस्या हो गई, बहुत ज़्यादा एसिडिटी बन रही है, एसिडिटी हो रही है, एसिड रिफ्लक्स यानी कि जब आपका पेट का एसिड स्टोमक का माउथ तक फ्लोज बैक हो रहा है, इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ये Pantop DSR Capsule बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होगी। तो आज हम बात करेंगे इस Pantop DSR Capsule के अंदर मेन कंटेंट कंपोजिशन, क्या-क्या चीज़ें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ-कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस कैप्सूल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Pantop DSR Capsule के अंदर अगर हम मेन कंटेंट अथवा कंपोजिशन की बात कर लें, एंटरिक कोटेड कैप्सूल होगा, क्या-क्या मिला होगा? डोमपेरिडोन जो कि 30 एमजी के अमाउंट में मिला होगा और पेंटोप्राजोल जो कि 40 एमजी के अमाउंट में इस कैप्सूल के अंदर मिला हुआ होगा। कौन सी कंपनी बनाती है? Aristo pharmaceutical private limited. Room temperature पे स्टोर कर सकते हैं और एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल आती है जिसकी कीमत एक सौ चालीस रुपए के आसपास आ जाती है। फिर बात करेंगे हम यूजेस की। Pantop DSR Capsule mainly आपका GERD, जिसे हम क्या बोलते हैं, गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज, यानी कि आपका जो स्टोमक का एसिड होता है ना, माउथ तक फ्लोज बैक हो जाता है, उसकी समस्या को दूर करेगा। पेप्टिक अल्सर यानी स्टोमक या इंटेस्टाइन में जो भी अल्सर वाली समस्या होती है उस अल्सर को भी दूर करने के लिए दी जाती है। बहुत ही ज्यादा एसिडिटी हो रही है, अपच हो रहा है, सीने में जलन, हार्ट बर्न की समस्या देखने को मिल रही है, उसमें भी आपका उपयोगी साबित होगा। इरोजिव ओसोफेगाइटिस यानी कि आपके ओसोफेगस में, इसोफेगस में इरोजन हो रहा है, अल्सर हो रहा है, क्षरण हो रहा है, वहां पे भी दिया जाएगा। नोजिया है, वोमिटिंग है, पेट ऑफ फुलनेस यानी पेट भरा भरा रहना, जी मचलाना, उल्टी होना, इन सारी समस्याओं को भी दूर करने का काम करती है Pantop DSR Capsule. ठीक है, फिर बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। देखिए इसमें दो अलग-अलग कंटेंट मिले हुए हैं, दोनों का अलग-अलग रोल होता है। सबसे पहले जो डोमपेरिडोन है ना, डोमपेरिडोन सस्टेन रिलीज, डीएसआर इसीलिए नाम रखा गया, जो कि एक तरह से प्रोकाइनेटिक एजेंट या प्रोकाइनेटिक मेडिसिन की तरह एक्ट करेगी, जो कि आपके गट को स्टिमुलेट करेगी और एसिड रिफ्लक्स की समस्या को कम करेगी और आपके मूवमेंट यानी कि जो आपका फूड हो रहा है ना स्टोमक या इंटेस्टाइन में फूड है, उसके मूवमेंट को बढ़ाएगी, मूवमेंट को इंक्रीज कर देगी और आपका ये हाइड्रोजन पोटेशियम एटीपेज इनहिबिटर भी होता है उसको ब्लॉक कर देगा, गैस्ट्रिक प्रोटॉन पंप को भी ब्लॉक करेगा, जिससे आपका एसिडिटी वगैरह और एसिड रिफ्लक्स की समस्या दूर हो जाएगी।
इसके अंदर एक तरह से एंटी इमेटिक प्रॉपर्टी भी होती है, जो कि गट के अंदर डोपामिन और ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो हमारा नर्व का सिग्नल का ट्रांसमिशन होता है ना, आपका वोमिटिंग सेंटर जो ब्रेन में होता है सीटीजेड पे ऐड करेगा, उसको सिग्नल ही नहीं देगा, जिससे वोमिटिंग वाली समस्या दूर हो जाएगी। साथ ही साथ नोजिया वोमिटिंग बंद हो जाएगा और आपका जो कीमो रिसेप्टर ट्रिगर जोन यानी कि सीटीजेड पे ये हमारा एक्ट करेगा, उसको ब्लॉक कर देगा, तो एंटीमेटिक प्रॉपर्टी भी शो हो जाएगी। इस प्रकार से डोमपेरिडोन एक्ट करेगा। पेंटाप्रोजोल की बात कर लें तो एक तरह से प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है, जो कि स्टोमक के अंदर एसिड का अमाउंट को घटाता है, जिससे आपका एसिड नहीं बनेगा, गैस नहीं बनेगा, तो गैस से रिलेटेड जो अपच हो रहा था, जो हर्ट बर्न हो रहा था, वो समस्या भी दूर हो जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से इसके काम करने का तरीका होता है। फिर बात करेंगे सही डोज। सही डोज देखो आपके डॉक्टर के हिसाब से रहे तो ज़्यादा सही है। वैसे एक से दो कैप्सूल दिन भर में आप ले सकते हो। होली स्वॉलो करना है, चीव क्रस या ब्रेक नहीं करके खाना है, बच्चों के पहुंच से दूर रखें। प्रिकॉशन की बात कर लें तो भैया खाने के 15 से 30 मिनट पहले, आधे घंटे पहले आप इसे ले सकते हो। साथ ही साथ ऐसे पेशेंट जिन्हें अल्सर हो या गट से ब्लीडिंग हो रही हो या बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो रही है तो उनमें ये हमारा रिकमेंड नहीं किया जाता। साथ ही साथ ये जो प्रेग्नेंट वुमेन है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, उनको भी रिकमेंड नहीं किया जाता है। कुछ हमारी ड्रग है जिसे हम रिल्पिविरिन कैटेगरी बोलते हैं, वो हमारा इससे कॉन्ट्राइंडिकेटेड, हमारा उनके साथ नहीं दिया जा सकता। साइड इफेक्ट की बात कर ले तो ड्राई माउथ हो सकता है, डायरिया की कंडीशन, थकान लग सकती है, स्टोमक में थोड़ा सा पॉप यानी कि हमारे फूल सकता है। सो, ये था आपका Pantop DSR capsule, एक ऐसी कैप्सूल जो कि सीने में जलन, एसिडिटी, हार्ट बर्न, जीईआरडी सारी समस्याओं को दूर करेगी। इस कैप्सूल की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला कैप्सूल किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। इसी तरीके से आपको किसी भी दवा की जानकारी चाहिए, चैनल को विजिट करते जाइएगा, लाइक Share सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले मेडिसिन की information के साथ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.